मुरादाबाद में एक जन सवाद कारेक्र में पहुचे उत्तर परदेश के मुख्यमंसी योग्रारित्यनाथ ने मंसे कॉंग्रेस पर जम कर जुबानी हमला बोला। क्या कुछ कहां उन्होंने आप ही सुने। अगर भारत अलग अलग राश्टिताओं का समो होता तो केरल से निकला एक सन्यासी भारत के चार कोनों में चार पीठों की अस्तापना नहीं कर पाता। और नहीं इस बात को स्विकार किया कि देश का कॉमनिस्टान दूलन भर्मित था, भटका हुआ था, भारत के खिलाब देश द्रू करने वाला था, और अजब मुझे कॉमनिस्टान दूलन के उन दिनों की याद आती है तो मुझे पस्याताप होता है। वायो मेनों, यह सच्चाई है। लेकिन इस सब के बावजोद, हम सब का वजोद, तब है जब भारत भारत बना रहेगा, भारत सुरक्सित होगा, भारत समर्द होगा, और भारत दुनिया की एक महासक्ते की रुप में स्थापित होगा। और इसलिए हमारे आए एक बात कही जाती है, जिसको स्वामी वेवेकाननद नेवी और मारसी अरबिन नेवी बात बड़ी जोर दे करके कहा था। कि हमारी उपासना बड़ी अलग-अलग हो सकती है, हमारी चाती अलग हो सकती है, छेतर और भासाएं अलग-अलग हो सकती है, लेकिन हमारी सबसे बड़ी ताकत है, हमारा भारत, हमारा रास्त धर्ब, जो हमें किसी भी उपासना बड़ी से उपर उठकर के, अपने देश के पारे में सोचने के लिए प्रेयरित करती है उसकी और अग्रसर करती है और यह जो बाते हैं महरसी अर्विंदा ने इस बात को कही तो